अस्सलामुअलैकुम my dear student. आज हम फिफ्थ चैप्टर पोएम कर रहे हैं Thank You Lord. Lord का मानी होता है अल्लाह, पैदा करने वाला और ज़िंदा रखने वाला। और मेरा और आप सबका लॉर्ड एक ही है, वो है अल्लाह। तो हम देखते हैं कि इस पोएम में mainidea क्या है। इस पोएम के फोर स्टांजाज हैं। पहले स्टांजाज में पोएट ने कहा है we should thank our Lord as we start our day by offering prayer as we enjoy his countless blessings. हमें शुक्रगुजारी के तौर पर अपने दिन का आगाज़ दुआ के साथ शुरू करना चाहिए क्योंकि हमें अल्लाह ने बेशुमार नेमतें अता की हैं। सेकंड स्टांजा में the poet says even when we face difficult time in our life we should turn towards our Lord the Allah, he is near to us. अगर हमें ज़िंदगी में मुश्किल हालात से वास्ता पड़े तो अल्लाह से मदद मांगनी चाहिए, वो हमारे बहुत नज़दीक है। थर्ड स्टांजा है the poet says we should not hesitate to offer help to our friends because it is also Lord blessing that he gave the resources to help someone. हमें अपने दोस्त की मदद करने में पसो पेश से काम नहीं करना चाहिए क्योंकि अल्लाह ने हमें इस काबिल बनाया, ये भी उसकी अनायत है। फोर्थ स्टांजा में the poet says that we should obey commands of our Lord as we end our day and go to bed. शुक्र के इजहार के तौर पर हमें अल्लाह के अहकाम की पैरवी करनी चाहिए जब हम अपने दिन का इख्तिताम करते हुए सो जाते हैं। तो यानी हमें हर हाल में अल्लाह का शुक्रगुजार होना चाहिए। ये इस नज़म का mainidea है। उसके बाद क्वेश्चन है how should we help our friends. हम अपने दोस्तों की मदद कैसे कर सकते हैं? तो my dear student, कुछ तरीके हैं जो मैं आपको बता। Helping our friends to do homework. हमारे हम जो हैं वो उन्हें चाहिए कि अपने होमवर्क में जो टीचर देती हैं अगर हम एक आ, एक दूसरे की हेल्प करें होमवर्क कंप्लीट करने में। फिर हम कर सकते हैं sharing toys at play time. हम अपने दोस्तों के साथ अपने टॉयज शेयर करें खेलने के टाइम पे। Giving compliment on their achievement. अगर वो कोई कामयाबी हासिल करते हैं तो हमें उनको अप्रिशिएट करना चाहिए कि उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है।
बाय सपोर्टिंग गुड हैबिट्स, हमें अपने दोस्तों में अच्छी आदत जो है उसको सपोर्ट करना चाहिए। जैसे हमें खुद भी सच बोलना चाहिए और अपने दोस्तों को भी सच बोलने की तलकीन करनी चाहिए। जैसे चीटिंग वगैरह करने में अपने दोस्त को मना करना चाहिए कि ये गलत बात है, इससे रुक जाओ। तो ये भी एक तरह से अपने दोस्त की मदद है। Offer a lift to friend who needs the ride. अगर आपके दोस्त को सवारी में आपकी हेल्प चाहिए तो आप उसे लिफ्ट दे सकते हैं, उसे घर ड्रॉप कर सकते हैं अगर वो और आप एक ही जगह रहते हैं। Sharing snack with your friend, जब आप खाने लगें तो अकेले ना खाएं, अपने दोस्त के साथ खाएं। रिमेंबर इन योर प्रेयर्स, और हमेशा अपने दोस्तों को अपनी दुआओं में याद रखें, अपने लिए दुआ भी मांगें और अपने दोस्त के लिए भी। तो इस तरह ये मुख्तलिफ तरीके हैं जिसमें हम पैसे खर्चे बगैर अपने दोस्तों की मदद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाई वी थैंक अल्लाह, हमें अल्लाह का शुक्रगुजार क्यों होना चाहिए? अल्लाह ताला कुरान मजीद में कहता है, so remember me I will remember you, तुम मुझे याद रखो मैं तुम्हें याद रखूँगा। And be grateful to me and do not deny me, और मेरे शुक्रगुजार बनो और मेरी नाशुक्री मत करो। तो ये अल्लाह को एक तरह का याद का तरीका है, अल्लाह की शुक्रगुजारी करना। तो आ, हमें हर लम्हे ज़िंदगी में उठते बैठते हर वक्त मसनून अज़कार पढ़ने चाहिए ताकि अल्लाह हमारे दिलों में और दिमाग में याद रहे हमें और हम सीधे रास्ते पे चल सकें, क्योंकि हम अल्लाह के शुक्रगुजार बनेंगे तो फिर ही अल्लाह ताला को याद कर सकेंगे। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक और शेयर करें।